डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं Business Mathematics BMT का सॉल्यूशन इस वीडियो के दौरान, और हमने आपको जितने भी क्वेश्चंस बताए थे उसमें से 40 में से 37 क्वेश्चंस आए हैं, केवल तीन क्वेश्चन छोड़ करके बाकी सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो आपने कितना स्टडी किया इस चैनल से वो आपके ऊपर डिपेंड है। आपने अच्छा स्कोर किया, बुरा स्कोर किया, उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपके ऊपर है, क्योंकि हमने जो भी बताया था हमेशा हर पेपर के लिए हमने बताया और हमेशा मैक्सिमम 35 क्वेश्चंस तो आते हैं, मिनिमम पाँच क्वेश्चंस को मैं वेरी करता हूँ कि फाइव परसेंट प्लस माइनस हो सकता है, तो पैंतीस क्वेश्चन जो है आते ही आते हैं इस चैनल से। तो आप बाकी आपकी मर्जी, आप क्या स्टडी कर रहे हैं। जिन बच्चों ने यहाँ पे स्टडी किया होगा उनके चालीस में से चालीस आए हुए होंगे, और जिन बच्चों ने केवल नज़र मारा होगा तो उनके थोड़ा बहुत ठीक ठाक आया होगा, और जिन बच्चों ने केवल टाइम पास किया होगा उनका तो बिल्कुल ही कल्याण हो चुका होगा। चलिए कोई नहीं, आपका नेक्स्ट पेपर जो है उसके लिए भी सॉल्यूशंस अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आप उसको देखते हैं और पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं, तो जो बच्चे इस चैनल से वाकई में स्टडी कर चुके हैं वो आ रहे हैं मेरिट में, और जो बच्चे केवल सिंपली स्टडी कर रहे हैं वो थोड़ा सा अपना परसेंटेज को इम्प्रूव कर सकते हैं। चलिए कोई नहीं, हम सॉल्यूशन की बात करते हैं इस आपके पेपर की। तो पहला क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया आपसे, यदि सेवेंटी, ये पहला ही क्वेश्चन है जो पंद्रह नंबर जो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर कराया था, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आप देख लेना, उसमें आपको इसका आंसर मिल जाएगा, है ना। तो ये है आपका सेवेंटी डैश के और डैश सेवन हंड्रेड समांतर श्रेणी में हो तो के का मान आपको बताना है। के का मान सिंपल है, आप आसानी से निकाल सकते थे। इसका आंसर जिसने भी टू किया है उसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन पूछा गया आपसे, तो इसमें पूछा गया आपसे समांतर श्रेणी एक तीन पाँच सात डैश डैश नाइन्टी नाइन में कितने पद होंगे। तो यहाँ पर जो पद होंगे वो पचास पद होंगे, तो फिफ्टी जो है इसका आंसर राइट हो जाएगा। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर जो है थर्ड क्वेश्चन, इसमें क्या पूछा गया, मैं केवल हिंदी वर्जन में सॉल्यूशन बता रहा हूँ, इंग्लिश वर्जन में आप खुद को टॉलरेट कर सकते हैं और यहाँ पर जो है उसके हिसाब से अपने आंसर्स को मैच कर सकते हैं। समांतर श्रेणी सात चौदह इक्कीस डैश डैश का पंद्रहवां पद आपको बताना है। तो इसमें आपको तीसरे नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा एक सौ पाँच। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार जो है फाइंड करना है आपको sum of the following AP. यहाँ पे एक एपी दी गई है, इसके अप टू ट्वेल्व टर्म्स के आपको क्या बताने हैं, श्रेणी का योग बताना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आ जाएगा तीन सौ चौवन। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जिसने फर्स्ट ऑप्शन ने टिक किया है वो उसका आंसर सही है। पांचवा क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपको सीक्वेंस दी गई है और इसमें पूछा गया है कौन सा टर्म जो है इसका सत्ताईस है। सारे क्वेश्चंस कराए हुए हैं, आप चलते जाएंगे और सारे क्वेश्चंस मैंने कराए हैं। अगर जिसने पढ़ा है तो उसने तो अच्छा स्कोर कर लिया और जिसने नहीं पढ़ा तो उसको कह नहीं सकते। यहाँ पे आपका जो है इसमें सत्ताईसवां पद जो है बारहवां आता, तो चार ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। छठा क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया आपसे।
गुणोत्तर श्रेणी यानी कि G M three six twelve का छठा पद आपको बताना है, तो छठा पद जो है आपका नाइन्टी सिक्स आना था, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आते हैं सातवें क्वेश्चन पे। सातवें क्वेश्चन में चार एम नाइन का गुणोत्तर में इसमें एम की वैल्यू आपको बतानी है, तो इसकी एम की वैल्यू आएगी प्लस माइनस सिक्स। तो यहाँ प्लस माइनस सिक्स में केवल आपको एक ही ऑप्शन दिख रहा है, फर्स्ट ऑप्शन, तो ये करेक्ट हो जाएगा। टोटल आता आपका ए स्क्वायर थर्टी सिक्स और स्क्वायर हटाते तो ए की वैल्यू आ जाती सिक्स, तो यहाँ पे जो है आपका थर्ट सिक्स जो है इसका आंसर हो जाएगा। आते हैं आठवें क्वेश्चन पे। तो आठवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे श्रेणी दो, आठ और बत्तीस के प्रथम पांच पदों का योग जो आपको बताना। प्रथम पांच पद आसानी से वैसे भी निकाल के कोई बता सकता था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का हो जाएगा छः सौ बयासी, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नौवें क्वेश्चन की बात करें तो नौवां क्वेश्चन जो है यहाँ पे फाइंड करना है सम ऑफ इनफाइनाइट, यानी कि अनंत श्रेणी का योगफल आपको निकालना है, तो इसका आंसर आ जाएगा दो, तो सेकंड ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट होना था। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में है दसवां क्वेश्चन, श्रेणी दी गई है वन प्लस में one upon three, one upon nine, one upon twenty, सारे क्वेश्चंस कराए हुए हैं। तो इसके, इसके प्रथम जो है तीन पदों का आपको योग निकालना है। यहाँ पे क्या बोला है का योगफल तीन पदों तक ज्ञात करें, तो तीन पदों को केवल जोड़ दीजिए तो सिंपली आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा फर्स्ट वाला ऑप्शन तेरह बटे नौ। इसके बाद आते हैं ग्यारह क्वेश्चन पे। ग्यारह नंबर में है टेन पी टू का मान आपको निकालना है, सभी ने निकाला होगा अच्छी तरह से, नाइन्टी जो इसका मान आएगा। तो आते हैं बारहवें क्वेश्चन पे। बारहवां क्वेश्चन जो है इसमें जीरो फैक्टोरियल इक्वल किसके होता है ये आपको बताना है। जीरो फैक्टोरियल बराबर होता है वन के, सभी ने वन को करेक्ट किया होगा, ये भी क्वेश्चन कराया, मतलब कोई क्वेश्चन छोड़ा नहीं है जिसको नहीं कराया हो। क्वेश्चन नंबर तेरह है सात फैक्टोरियल माइनस पाँच फैक्टोरियल करना था, ये किसके बराबर होता है तो उन फोर नाइन टू ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि इसका सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा आपके तेरह नंबर क्वेश्चन में। इसके बाद आते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन पे। चौदह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है एन सी टेन बराबर एन सी फोर में एन की वैल्यू आपको बतानी है। एन की वैल्यू जिसने भी निकाली होगी इसका आंसर आ जाएगा फोर्टीन में, जो है फोर्टीन ही, फोर्टीन का आंसर फोर्टीन ही है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट जो आपका फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया एक गोल मेज पर पांच आदमी कितने प्रकार से बैठ सकते हैं, तो फैक्टोरियल चार निकाल लेते तो इसका आंसर जो है आपका चौबीस आ जाता, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सोलवा जो क्वेश्चन है इसमें विपिन शब्द के अक्षरों को सजाने का तरीका आपको निकालना था, तो इसमें जो है टोटल आपके फाइव फैक्टोरियल अपॉन में टू फैक्टोरियल आ जाता, क्योंकि आपका आई जो है दो बार आया हुआ है, तो यहाँ पे जो इसका आंसर आ जाता वो आ जाता आपका सेकंड वाला ऑप्शन, जो कि यहाँ पे साठ, sixty is the right answer, second option correct हो जाता। सत्रह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपका आ, पूछा गया है यदि एन पी फोर बराबर थ्री सिक्सटी है तो एन का मान आसानी से निकाल सकते थे। एन का मान जो इसमें आने वाला था सत्रह क्वेश्चन में वो आता छः, तो यहाँ पर जो है सिक्स इसका राइट आंसर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सत्रह नंबर में। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है अठारह नंबर में एन सी आर इक्वल होता है। यहाँ पर जो है आपको इसका सॉल्यूशन नहीं है, इसमें यहाँ पर जो है ऑप्शन ही नहीं अवेलेबल है।
ये जो आप फर्स्ट ऑप्शन देख रहे हैं ये वाला ऑप्शन सही होता अगर यहाँ पे एन की जगह आर होता, R factorial into N minus R factorial होता है। तो यहाँ पे आर दिया नहीं है तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। और ये जो आप सेकंड ऑप्शन देख रहे हैं ये एन पी आर का आंसर है। एन पी आर का फॉर्मूला ये होता है, लेकिन एन सी आर का फॉर्मूला इसमें गिवन ही नहीं है। तो जिस बच्चे ने भी अटेंड किया नहीं किया, मेरे हिसाब से आप अप्लाई कर देना बोनस मार्क्स के लिए, तो आपको एक नंबर जो इस यहाँ से बोनस मार्क्स मिल जाएगा। इसमें आंसर नहीं है तो आपने जो भी टिक किया वो आंसर समझ रहे होंगे आप, लेकिन यहाँ पे आंसर अवेलेबल नहीं है। ठीक है, ध्यान रखना, आप भी चेक कर सकते हो, इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा, इसमें कोई भी आंसर अवेलेबल नहीं है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये जो आंसर इसमें अवेलेबल है वो है एन पी आर का। एन पी आर का फॉर्मूला ये होता है आपका, लेकिन यहाँ पे एन पी आर नहीं पूछा है, एन सी आर पूछा है, और एन सी आर में आपका आर का फैक्टोरियल होता है, यहाँ पे एन का फैक्टोरियल दिया हुआ है। ठीक है, तो ये मिस्टेक है इसमें। अदरवाइज अगर क्वेश्चन का आंसर आप देखना चाहें तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में 19 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है सेवन पी फोर की वैल्यू बतानी है। तो सेवन पी फोर बहुत ही सिंपल सा था, सबने बता दिया होगा, सात छः पाँच चार, पहला ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। बीसवां जो क्वेश्चन है इसकी बात करें तो यहाँ पर जो है आपसे पूछेगा पाँच फैक्टोरियल किसके बराबर होता है, सभी को पता है पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक, चौथा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाता था, सभी को पता है एक सौ बीस आता है इसका आंसर, लेकिन आपको 120 नहीं लिखना था क्योंकि इसमें 120 वाला ऑप्शन नहीं है। तो चौथा ऑप्शन जो इसने जिसने भी करेक्ट किया है उसका सही है। उसके बाद 21 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है, सारे क्वेश्चंस कराए हैं आपने, चैनल से ढंग से पढ़ा है तो ठीक है, नहीं पढ़ा है तो आगे के लिए अपने भविष्य की जो है जो पेपर बच रहे हैं उनको सुधार लीजिए ताकि आपका स्कोर सही हो जाए। बाकी आपकी मर्जी है आप क्या करना चाहते हैं। 21 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको मैट्रिक्स फॉर्म दे रखी है, इसका मान बताना है तो इसका 10 मान आता है, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 22 नंबर जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं। 22 नंबर में फिर से आपको मैट्रिक्स फॉर्म दे रखा है, इसमें एक्स की वैल्यू बतानी है। एक्स की बहुत ही सिंपल सी वैल्यू आने वाली थी जो कि आपने सभी ने दिया होगा, 8 जो है इसकी वैल्यू आने वाली थी। सारे क्वेश्चंस कराए हुए हैं, आप एक बार जाएँगे तो वीडियो देख सकते हैं, लेकिन वो देखेंगे नहीं, आपके पास समय नहीं है इतना। तो बाईसवें क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन पे। तेईस नंबर का जो आंसर आपको करेक्ट करना था वो क्या आता, तो आंसर आ जाता जीरो। ठीक है, तो यहाँ पर जो है सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाता। इसके बाद आते हैं हम चौबीस नंबर क्वेश्चन पे। चौबीस नंबर का जो आंसर अगर आपको लिखना था तो आंसर आता इसका भी जो है जीरो, क्योंकि if two rows of determinant are equal then the value of determinant will be zero. जब भी दो पंक्तियां समान होंगी तो उसका सारणी का मान जीरो होगा, तो थर्ड ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट होता। पच्चीसवें क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे मैट्रिक्स फॉर्म दे रखी है जिसको चौबीस के बराबर बताई है। इसमें एक्स की वैल्यू आपसे फाइंड आउट करने के लिए बोला गया था। एक्स की वैल्यू जिसने भी फाइंड आउट करी है पच्चीसवें क्वेश्चन में वो आता आठ और माइनस तीन, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका पच्चीस का करेक्ट हो जाता। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपको करेक्ट करना था। इसके बाद आते हैं छब्बीस नंबर क्वेश्चन पे। छब्बीस में फिर से मैट्रिक्स फॉर्म है, इसमें ए डैश का मान आपको बताना है। तो छब्बीस नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर आता है ए डैश का मान टू सेवन और five minus eight, third option जो इसका करेक्ट हो जाता।
सत्ताईस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। सत्ताईस नंबर में आपसे क्या पूछा गया था यहाँ पे दो मैट्रिक्स फॉर्म इक्वल की गई थी और यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू बतानी थी और एक्स वाई की वैल्यू जो है चौथा ऑप्शन इसमें करेक्ट था। सत्ताईसवें में फोर्थ ऑप्शन आपको करेक्ट करना था, X equals to one, Y equals to four. इसके बाद अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में आते हैं। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या गया है कि यहाँ पर फिर से आपको मैट्रिक्स फॉर्म ए और बी की दी है, ए प्लस बी निकालना था, तो दोनों को जोड़ देते ना सिंपल सिंपल, इसको वन प्लस टू कितना हो जाता, थ्री हो जाता है। इस तरह से आपको सभी को टू प्लस थ्री फाइव हो जाता, तो आप देख सकते हैं थ्री और फाइव और नीचे वाला जो है माइनस वन है और फोर है, इसको ऐड करते तो आपका आ जाता। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है आपका, फर्स्ट ऑप्शन जो अट्ठाईस नंबर में करेक्ट हो जाता। इसके बाद में आते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन में। तो उनतीस नंबर क्वेश्चन जो है इसमें चौथा ऑप्शन आपको करेक्ट करना था, तो ये वाला फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होता था। जिसने फोर्थ ऑप्शन पे टिक लगाया उसका आंसर सही हो जाएगा। उसके बाद आते हैं तीस नंबर क्वेश्चन पे। तीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, यहाँ पे फिर से मैट्रिक्स फॉर्म ए और बी दे रखी है, ए माइनस बी निकालना था, तीसवें का आंसर हो जाता सेकंड ऑप्शन करेक्ट। तो जिसने भी सेकंड ऑप्शन करेक्ट किया है, टिक किया है, उसका आंसर सही है। थर्टी वन नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है ए और बी दे रखे हैं, इसमें आपको इंटरसेक्शन निकालना था, तो सेकंड ऑप्शन जिसने भी करेक्ट किया है उसका आंसर बिल्कुल सही है। इसके बाद आते हैं थर्टी टू नंबर, बत्तीस नंबर क्वेश्चन पे। तो बत्तीस नंबर जो क्वेश्चन है आपके सामने है, इसमें आपसे पूछा गया था कि A is the set of letters, मैंने ये भी क्वेश्चन कराया हुआ है, तो इसमें आपका then which of the following is true, तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है ट्रू हो जाता। इसके बाद आते हैं हम थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन पे। तो थर्टी थ्री में आपसे पूछा गया निम्नलिखित में रिक्त समुच्चय, सभी को पता है रिक्त समुच्चय क्या होता है, फाइव होता है, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है करेक्ट होना था। इसके बाद आते हैं थर्टी फोर नंबर पे। थर्टी फोर नंबर में आपसे क्या पूछा गया है कि यहाँ पर ए, ए यूनियन बी दे रखा है पचास, ए दे रखा है, बी दे रखा है, तो वैल्यू आपको ए इंटरसेक्शन बी की निकालनी थी, तो चौंतीस का आंसर आता है दस, तो जिसने भी दस पे टिक किया उसका आंसर सही हो जाएगा। पैंतीस नंबर जो क्वेश्चन है इसमें जिस बच्चे ने भी ये पेपर भेजा है काफ़ी अच्छा भेजा है, मैं उसका आभार व्यक्त करूंगा क्योंकि उसने जो पेपर पहले सोच समझ के और अच्छे पेपर्स को जो है स्कैन करके भेजा है या फिर फ़ोटो खींच कर भेजा है। इसके बाद में थर्टी फाइव नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपका, इसमें ए माइनस बी निकालना था। ए माइनस बी जो है सिंपली जो बी में हमारे ए के अतत्व नहीं है वही चीज़, इसमें बी में ए का मान क्या नहीं है वही चीज़ लिखना था, तो फर्स्ट ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सिक्स की बात करें तो थर्टी सिक्स में आपके सामने ये रहा, फॉलोइंग में से कौन सा ट्रू है, तो इसमें थर्ड ऑप्शन जो है आपका ट्रू है, यानी कि ये वाला जो थर्ड ऑप्शन जिसने भी टिक किया उसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाए। उसके बाद आते हैं थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन पे, set of positive integers of less than four, चार से कम का पॉजिटिव इंटीजर कौन सा है, तो ऑब्वियस सी बात है थर्ड ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको। तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन आए हुए हैं, काफ़ी सेट में जब बच्चों ने सोचा होगा बहुत भारी पेपर आएगा, लेकिन कुछ भी नहीं आया और जो क्वेश्चंस कराए थे वही आए। थर्टी एट नंबर में Add disjoining if any of the following, मतलब यहाँ पे आपको दो समुच्चय संयुक्त होते हैं जब क्या होता है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा पहला वाला ऑप्शन करेक्ट है, A intersection B is equals to five, first option जो आपको करेक्ट करना है। सेकंड लास्ट जो क्वेश्चन है आपका उस पर पहुँच चुके हैं हम। इसमें पूछा गया है यू दे रखा है, ए दे रखा है, बी दे रखा है, तो आपको बताना है कि इसकी वैल्यू क्या होगी जो यहाँ पे वैल्यू दे रखी है। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी ए। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा थर्टी नाइन का। और अंतिम जो क्वेश्चन है चालीस नंबर, इसका आंसर भी देख लीजिए। एन की वैल्यू पच्चीस दे रखी है और इसमें फोर्टी सेवन दे रखी है आपको ए यूनियन बी की, ए इंटरसेक्शन नाइन दे रखा है, तो आपको बी माइनस ए पूछा है। थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन पूछा गया है, पहले आपको ए माइनस बी निकालना था, फिर उसके बाद में फॉर्मूले को यूज़ करके बी माइनस ए निकालना था और इसका आंसर आया था थर्टी वन। तो यहाँ पे जिसने भी थर्टी वन टिक किया है उसका आंसर सही है। तो ये थे चालीस प्रश्नों के बिल्कुल सही आंसर। अगर आपने इनमें से कोई भी आंसर गलत किया है या दूसरा टिक लगाया तो आपका आंसर गलत है, क्योंकि ये पेपर मैंने बनाने से पहले बहुत ज़्यादा स्टडी करी है और बहुत तरीके से इसको समझा दिया आपको। तो ये थे इसके आंसर्स। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को आप देख करके अपने स्कोर को मार्क कर पाएंगे। आपके चालीस में से चालीस जिसके भी आए हों वो कमेंट करना ना भूलें। Thank you very much, have a good day.